सभी अपनी और अपने बच्चों की शादी को लेकर एक खूबसूरत सपना संजोते हैं, लेकिन रूस में कजाकिस्तान के मल्टी बिलियनियर Mikhail Gutserievs ने अपने बेटे की शादी में इतना पैसा बहाया कि वो चर्चाओं में आ गए। बता दें कि मिखाइल कजाकिस्तान के प्राइवेट ऑयल कंपनी रूसनेफ्ट और नेफ्टिसा के मालिक हैं। मिखाइल के 28 साल के बेटे said gutseriev ने हाल ही में 20 साल की khadija uzhakhovs से शादी की है। मगर आप सोच रहे होंगे कि इस शादी में ऐसा क्या खास है, तो आपको बता दें कि इस lavish ceremony को दुनिया की पहली बिलियन डॉलर वेडिंग बताया जा रहा है, क्योंकि इसमें $1 बिलियन यानी 6600 करोड़ रुपए खर्च किए गए। बता दें कि ये wedding ceremony 26 मार्च को मॉस्को के लग्जरी रेस्टोरेंट में हुई। इस शादी में मेहमानों के एंटरटेनमेंट के लिए Hollywood pop singer Jennifer Lopez और सिंगर एनरिके को बुलाया गया था। वैसे बता दें कि अभी तक इस शादी से इन दोनों की कोई भी फोटो बाहर नहीं आई है। यही नहीं, इस ग्रैंड सेरेमनी के वेन्यू के बाहर रोल्स रॉयस जैसी सैकड़ों महंगी और लग्जरी कारों का काफिला खड़ा था। तो वहीं इस शादी में 600 गेस्ट्स के सामने यूरोपियन खाना भी परोसा गया। वैसे बता दें कि पार्टी के लिए 8 स्टोरी का केक ऑर्डर किया गया था। अगर दुल्हन की बात करें तो उन्होंने 16 लाख रुपए की कीमत का डायमंड एली साब गाउन पहना था, जिसे पेरिस से खास तौर पर मंगवाया गया था। इस ड्रेस का वजन करीब 12 किलोग्राम था। इतनी भारी भरकम ड्रेस को ढोने के लिए ब्राइड के साथ कई असिस्टेंट भी चल रहे थे। next9NEWS के लिए विन्नी गुलाटी की रिपोर्ट।